लेकिन बढ़ते हैं आगे बाद उत्राखंड की भी कर लेते हैं क्योंकि उत्राखंड भी एस बारिश से अच्छूती नहीं है खबर ताजा आपको दे देते हैं उत्राखंड में बारिश के चलते बद्रिनाथ हाईवे बन कर दिया गया है खबर बड़ी है जानकारी बड़ी है देराथ हुई बारिश के चलते बद्रिनाथ हाईवे एक बार फिर से बंद हो गया है हाईवे के दोनों और सैकडों वाहन फसे हुए नसर आ रहे हैं आए दिन राजमार के बंद होने से लोग परिशान है क्योंकि चारधाम की आत्रा भी हम देख रहे हैं कि चल रही है देराथून पौडी नैनिताल में भारी बारिश का अलर्ड चारी किया गया है खबर एस वक्ति आपको बड़ी देने की कुशिश कर रहे हैं चमपावत और उधम सिंग नगर में भी येलो अलर्ड चारी किया गया है खबर बड़ी है उत्रा खड़ से जानकारी बड़ी है कि देराथून पौडी नैनिताल में भारी बारिश का येलो अलर्ड चारी किया गया है हालांकि अगर हम बात करें बड़ी नाथ हाईवे बंध होने से एस वक्त लाकों की तादाद में लोग परिशान है क्योंकि कई गाड़ियां ऐसी है जो वहाँ पर फसी हुई है और उन गाड़ियों को निकालने के लिए थोड़ा इंतिसार करना पड़ेगा जब तक मौसम ठीक ना हो जिसके बाद हम देखेंगे कि आतयात को बहाल किया जाएगा अभी फिलाल के लिए का जाता है कि कई इलाकों में भारी पारिश आने की संभावना है इसलिए यलो अलर्ड भी जारी किया गया है इद में से देरादून, पौड़ी, नैनिताल, चंपावत, उधंसिंग नगर और कई अन्य इलाके भी शामिल है जिसमें का जाता है कि बद पर से बद्रिनाथ हाईवे को बन कर दिया गया है कि देर राज से लगतार उत्राखंड में तेज बारिश हो रही है तेज बारिश का सिलसिला ठमने का नाम नहीं ले रहा है लगतार बारिश की वज़े से लोग इस वक्त थोड़े परिशानी में जरूर है जो कि बाहर से उ इस वक्तिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है चारदान की यात्रा के दौरान हम देख रहे हैं कि कैसी जो सुविधाय है उस सरकार की तरफ से उपलब्द तो कराई गई हैं लेकिन गुद्रत का कैर है और गुद्रत का कैर जब बरप रहा है तो इस वक्त परिशानी होना आपने आ सकती है हाइवे लगातार बाधित रहे सकता है कि मौसम वैग्यानिकों की तरफ से जानकारी दी गई है लेकिन खाबर एस वक्त कि आपको बड़ी बता रहे हैं उन इलाकों के नाम बता रहे हैं जहां पर येलो अलेट चारी किया गया है क्योंकि आए दिन राजमार् बादल फटने की खबर सामने आई जिसे कितने लोगों की जान चली गई ऐसी को तस्वीर इमाचल प्रदेश से भी सामने आती है उत्राखंड से भी सामने आती है कि उत्राखंड के रामनगर में हमने देखा कि कैसा हास्सा हुआ वहाँ पर हालांकि अगर हम बात करें इस व वक्त बारी बारिश का बना हुआ है और इस वक्त मद्रिनाथ हाईवे को बन कर दिया गया है आलांकि यात्रियों से कहा गया है कि जल से जल खूला जाएगा जिसके बाद इस यात्रा की शुरुआत की जाएगा